असलाम अलेकूम, वेलकम टू मारियोंबर्च चैनल, आज मैं आपके लिए 6 अफ़तार रैसिपीस लेके आई हूँ, तो चाले इसको स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो सॉर्डट को सब्सक्राइब संटे लिए सब्सक्राइब ने अन offers किए अ सब्सक्राइब काए पको अधे यहां पेन से स्याम यह मैंत इस प्यालग आपके लग ने तशान इस झाहा थोग़े कराएब करने यह कैस्दूंगरे का शी में इंट्राइब चाहिया होगा महीं, च अपने अंडा लिया है और ब्रेट क्रम्स लिये हैं और यह आप एस रिकोईड ले सकते हैं तो सबसे पहले हमने एक बाउल ले लिया है और सारा चिकन उसमें डाल देंगे और स्पाइसिस लगाके हम इसको हाफ एनार के लिए स्प्रेश में लगतेंगे ताकि इसकी मैरी मेशन अच्छी तरह से हो जाए तो यह स्टिक्स बहुत मज़े की बनती है जैसे आप बेकरी से लेके आते हैं उससे भी साथा टेस्टी बनती है हाफ एनार हो चुका है अब में इनको स्टिक्स की पर लगाऊंगी और अंडे और ब्रेक्रम्स की कोटिंग करूंगी और फिर मैने इसको फ्राइ कर लेना है तो इसी तरह से मैं सारी ड़ी कर लूँगी अब मैं सारी स्टिक्स रड़ी हो चुकी है अब मैं सब ब्रेड क्रम्स लगा रही हूँ ब्रेड क्रम्स का आपने अच्छी तरह से कोट कर लूँए इस तरह से तो इसी तरह मैं सारी ड़ी कर लूँगी तो अब मैं इसके पर अंडेगा कोट कर रही हूँ इस तरह से आपने डिप कट ले जाना है और आपने इसको फ्राइ कर लेना है और पहले आपका गरम होना चाहिए और उसके बाद आप इसको लो मीडियम फ्लेम पे 15 मिनिट्स के लिए कोट करेंगे आफ्टर फाइफ मिनिट्स आप इसकी साइड को चेंज कर दें ताके दूनों साइडों से अच्छी तरह से बन जाए तो विदिन 15 मिनिट्स से रेडी हो जाती है बहुत मैसे की बनते हैं आप इसको टी टाइम पर बनाए आपके घर कोई गेस्ट आ रही है आप तब बनाए और अफ्टार के लिए स्पेशन रेसिपी है तो आपने ये रेसिपी जरूर ट्राइ करनी है बहुत मैसे की बनती है अपना फीपेक मेरता जरूर शेयर कीज़ेगा असलाम अलेकुम मैं यूटियो फैमली कैसे आप सब लोग आज मैं आपके लिए बहुत स्पेशल रेसिपी लेके आई हूं रमदान से रेलेटिड है तो आज हम बना रही हैं चिकन पैटिस जिसको हम ब्रेट के साथ बनाएंगे कोई हम उसके लिए पफ पिस्री यूस नही बनाना बहुत असान है यहार गर में आराम से बना सकता है क्यूंकि आगे रोजे आ रही है तो यह आफ दर ला जाता है के लिए स्पेशल रेसिपी है बहुत असानी से बन जाती है और कोई जादा मेहनद भी नहीं होती हुआ आपने ये रेसिपी ज़रूर ट्राइ करनी है और अपना फीड़बैक मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करना है कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी है और अगर आप मेरे चैनल पे नई हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और साथ के बेल आइकन के बटन को ज़रूर दुबाईए ताकि मेरी आने उली हर लेटस्ट वीडियो सबसे पहले आपके पास महुंचे तो ये देखिए ये मिक्स हो चुका है अब मैं इसको स्टीम पे रखूँगी और स्टीम में मैंने इसको पकाना है लो फ्लेम पे हम इसको पकाएंगे 15 मिनर्स के लिए तो आफ्टर 15 मिनर्स ये रेडी हो जाएगा तो हम इसको ड्रेक लीस में डाल रहे हैं क्योंकि हमने ओर इसके साथ एड़ कर दिया हुआ था और ये जिकन ने अपना पानी रिलीस कर दिया है ये इसी के बिच में कुक होगा तो ये देखिए जिकन कुक हो चुका है अब इन बोटियों को हम और छोटे-छोटे से पीसिस में कर लेंगे और अब चलते हैं अपने स्टेप टू की तरह तो ये देखिए मैंने इस साइसका कैप लिया है और एक ब्रेट का स्लाइस लेंगी इसके सेंटर में हमने रखना है और इसका सेंटर वाला पीस हमने निकाल लेना है जो इसके कॉर्डर्स बच रही है आप इसको हरगी जया मत कीजिए इसके आप क्रम्स बना सकते हैं या आप इसका ब्रट का हलवा भी बना सकते हैं उसकी रसिपी में आपके साथ जरूर शियर करूंगी तो इसी तरह से हम सारे कर लेंगे तो यह देखिए जो हमने चिकन की स्टाफिंग डाड़ी की थी वह हम इसके पर लगा रहे हैं उतनी लगाए कि जितनी इसमें पूरी आजाए और दूसरा स्लाइज उठाके इस पर थोड़ा सा हमने प्रेस करना है यह देखिए और फिर इसकी कोटिंग के लिए हमें जाहिए होगा अंडा और ब्रेट क्रम्स तो अंडे में हमने इसको डिप करना है थोड़ा सा प्रेस करके और फिर हम इसको ब्रेट क्रम्स लगाएंगे दोनों साइड रुपी अच्छी तरह से लगाएगा और इसके कॉर्नर्स पे जरूर अच्छे तरीके से लगाएगा ताकि इस स्टरफिंग बाहर ना आ सके यह देखिए यह रेडी हो चुका है और इसी तरह से हम बाकी सारे रेडी कर लेंगे तो यह बहुत असानी से बन जाते नहीं और इनके लोग डिफेंट होती है और टेस्स भी बहुत अड़ डिलिश्यस होता है आप इसको पार्टीस में बना सकते हैं, इंबैंट में बना सकते हैं और अफतार के लिए तो यह बेस्ट हैं बचों के लिए भी फेवर्ट है और बरों का भी बहुत पसंद आती हैं So my friends, do try this recipe and share your opinion in my comment section आप इसको बना के और ब्रेट की कोटिंग करके फ्रिज में रख सकते हैं वन वीक के लिए बिल्कुल भी खराब नहीं होते तो आप इसको लेंज बोक्स में रखना है, और उसको आपने अच्छी तनहीं से cover कर लेना है तो आप इसको one week के लिए safe कर सकते हैं फ्रिज में रखके तो आप ये बनाएं फ्रिज में रखें इसको और अफ्तार से पहले आप निकालें जिस आप इसको fry करें तो बहुत असानी से ये रैटी हो जाते हैं तो फ्राई करने के लिए oil आपका बहुत जदा गरम होना चाहिए बहुत जदा गरम oil में हम इसको डालेंगे और इस थे हमने इनको हिलाना है ताकि हर जगा पर oil आ जाए तो बहुत असानी से और बहुत जल्दी फ्राई हो जते हैं क्योंकि ओईल हमारा बहुत ज़्दा पक्रा होता है अगर आप इनको नॉर्मल ओईल पे फ्राई करेंगे तो ओईल इनके अंदर चला जाएगा और ये खुराब हो जाएगे इसलिए ओईल को आपने बहुत ज़्दा अच्छी दरहां से गरम कर लेना है और फिर आपने ये इसमें डालने हैं तो बहुत असानी से फ्राई होंगे और बहुत ज़्दा मज़े के लगेंगे तो ये फ्राई हो चुके हैं तो चलिए अब इनको हम सर्फ करते हैं तो दोबारा फिर मिलते हैं एक नई रेसिपे के साथ तब तक के लिए अपना बहुत ज़्दा ख्याल रखियेगा और दुआ में याद रखियेगा अला हाफिज गातीन उप तो चलें फिर देखते हैं कि इसे किस राई से रडऊ कि येंज़ करूँ मैं जिकन की स्टाफिंग यूस करूंगी जिसको बनाने के लिए मैंने अनियल लिया है वन मिडियाम जिसको मैंने बरीए कपर एक साचा चॉप्ट कर लए है और oil इसमें मैंने यूज़ किया था 3 टेबल स्पोन तो हमने प्यास को थोड़ा सा सोफ्ट कर लेना है तो जैसे ये सोफ्ट हो जाएंगे तो हम इसमें चिकन एड़ कर देंगे और बॉलनेस चिकन मैंने यूज़ किया है 250 ग्रैम जिसके मैंने बिल्कुल छोटा-छोटा सा मैंने हाथ से इसको कीमा बना लिया था तो इसको हम मीडियम फ्लेम पे भून रही हैं जैसे ही इसका कलर चेंज होगा तो हम इसमें स्पाइसी जाड़ करेंगे और अब मैं इसमें पाउडर ब्लेक पिपर डाल रही हूँ वन टेबल स्पून आप इसे कोडिंग टू टेस्ट कम या ज्यादा कर सकते हैं सॉल्ट इसमें जा रहा है हाफ टी स्पून एक मिली स्मोल साइस का टॉमेटो लिया था जिसको मैंने बरीक बरीक सा चोप कर लिया है तो यह हम इसमें डालेंगे आप इसमें स्टरफिंग कोई सी भी यूज कर सकते हैं आलू की भी यूज कर सकते हैं और वेजिटेबल्स की भी यूज कर सकते हैं सोया सोस वन टेबल स्पून एंड किया है इसमें चिली सोस इसमें जाएगा वन टेबल स्पून कैबिज इसमें जाएगी वन कप जस्ट हम इसको थ्री मिनेट्स के लिए मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे और फिर हमारी स्टाफिंग जो है ये रेडी है तो चलिए अब मांडा पटी को रेडी करते हैं और सिखते हैं कि इसे समोसा और रॉल किस रहां से रेडी किया जाते हैं मैदा हमें चाहिए होगा two cup salt चाहिए होगा one teaspoon और oil चाहिए होगा one and a half tablespoon तो इन तीमों चीजों को हमने एक साथ mix कर लेना है पूरा अच्छे तरीके से हमने इसको mix कर लेना है जब ये mix हो जाएगा तो हम इसको पानी के साथ गूंड लेंगे पानी अपने देख के डालना है थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा और जैसे एक नोर्मल आटा गूनते हैं घर का तो उसी तरह से हमने इसको गून लेना है और अब हम इसको रख देंगे 30 मिनट्स के लिए फ्रिज में रेस्ट करने के लिए फिर ये डो सेट हो जएगी और पिर उसके बाद में आपसे मिलते हैं तो ये थेखें 30 मिनट्स हो जोगी है और डो हमारी पूरी सेट हो जोगी है अब हमने इसके छोटे-छोटे साइज के बॉल्स बना लेने हैं और देख लीजिएगा पूरे जिसके बॉल्स आप बनाएंगे अपने एक साइज के बनाने हैं और जो आपका तवा है जिसके उपर आपने इसको सेकना है आप उसके लिए हाज से देखिएगा कि ये उसमें पूरे आजाएं ज्यादा बरे नहीं होने चाहिए तो हमने एक साइस के चार पेरे बना लिये हैं थोड़ा सा मैदर डस्ट किया है और जिस तरह से हम रोटी करके रख लिए जिएगा इसे रोल मिनाएगा समॉसे मिनाएगा और आप इसको फ्रीज भी कर सकते हैं तो आप इस दफ़ा बाहर से लाना छोड़ दीजिएगा घर में खुद रड़ी कीजिएगा तो ये चारो बोल्स जो मैंने रड़ी किये थे उनको मैंने बेलिया है मैदा डस्ट करूंगी मैदा आपने थोरा थोरा कटके डस्ट करना है और मैदा हम इसकी डस्ट करते हैं ताकर जो हम दूसरी शीट इसके पर रखेंगे वो इसके पर स्टक ना हो जाए साके वासानी से उतर सके जो हम इसको बात में दालेंगे तो यह देखें थोड़ा थोड़ा करके मेज़र मैने इस पर ड़स्ट कर दिया है अब जो दूसरी शीट रेडी की थी वो इसके उपर रख देंगे और आप देख लीजिए दोनों उसके लेवल की हैं उसके पर हम दुबारा से ओईल लगाएंगे ओईल पूरा अच्छी क्वांटिटे में लगाईएगा ओईल लगाने के बाद दुबारा से पर मेज़र डस्ट करेंगे इसको बनाना बहुत आसान है यह बहुत आसानी से घर में रडी होती है तो इस रमदान आपने यह घर में पहले से रडी करके रखनी है और इसी की साथ आप सारी चीज़ें रडी कीजिएगा स्मोसे बनाएगा रॉल बनाएगा तो बाहर से मत लाईएगा इस दफ़ा आपकी घर में खुद रडी कीजिए और अपना फीड़ बैक में रस शेर कीजिएगा कि आपको मेरी यह मांडा पटी की रेसिपी कैसी लगी है यकिनर आपको बहुत पसंद आएगी यह इसको बनाना बहुत असान है और जैसी आप बजार से लेके आते हैं सेम टू सेम यह वैसी ही बनती है तो देख लीजिए तीन शीट जो थी हमने इसको पर ओल लगाया और मैदा डस्ट किया और जो लास्ट मली हमने इसके पर शीट लगाई है उसके पर हमने कुछ भी नहीं लगाया वो हमने जस्ट ऐसी ही इसके पर रग दी थी और उसके बाद हम इसको बेल रही है अच्छा बेलने का आप इसका देख लीजी तरीका आपने इसको बहुत अराम राम से बेलना है देख लीजीगा कि यह आपस में ज्यादा आपने इसके पर दुबाना नहीं है और जितनी लंबी हो सकती है आप इसको कर लीजिए जितना आ पांच मिनट पहले आपने तवे को अच्छी तरहां से गरम कर लेना है आप उसको उसका फ्लेम ओन करने पांच मिनट पहले आपने तवे को अच्छी तरहां से गरम कर लेना है उतनी दिर में आपकी जो यह मांडा पटी है पूरी रेडी हो जएगी आप इसको बेल लेंगे औ तो आप इसकी side को change कर दीजिए यह देख लीजिए इसका color change हो गया था तो मैंने इसकी side को change कर दिया है तो आपने इसको ज्याला देर तक नहीं पकाना सिर्फ थोरा थोरा सा color ना आ जाएगा तो आपने इसको फिर उतार लेना है यह मांडा पटी जो है यह देख लीजिए यह हमारी ready हो चुकी है तो यह देख लीजिए sheet हमारी गरम है और हम अभी इसको separate कर रही है तो जैसे ही गरम होगी आपने उसको वैसे ही separate कर लेना है तो यह देखिए कितनी प्यारी सी हमारी sheets ready हुई है बरीग बरीग सी जैसे आप अजार से लेकिए आते हैं same यह वैसी ही ready हुई है तो यह देखें बहुत असानी से separate हो रही है और बहुत मज़े की लग रही है जैसे आप अजार से लेकिए आते हैं same वैसी ही है और अगर आप यह मांडा पटी ज्यादा quantity में बनाना चाहते हैं तो जो recipe मैंने आपको बताई है आप उसको डवल कर लिजिबे किस रहां से काटनी है और सोमुसा की शेप किस रहां से काटनी है तो सबसे पहले हम समोसा की शीट राड़ी करते हैं सबसे पहले हम इसके कॉर्नर्स को सेपरेट कर देंगे इसी तरह हम दूसरी साइड से करेंगे और चारो साइडों से हम इसके कॉर्नर्स को सेपरेट कर देंगे So my viewers आपने ये रैसिपी ज़रूर प्राई करनी है इंशाला आपको बहुत ही ज़्यादा पैसान दाएगी और अपना फीड़ बैक मेरे साथ आपने जरूर शियर करना है कि आपको ये रैसिपी कैसी लगी थी तो जो आप इसके कॉर्नर्स उता रही हैं आप इसको बिल्कल भी जाया मत कीजिएगा आप इसकी पापरी बना सकते हैं जस्ट आपने इसको फ्राइ करना है और इसकी पापरी रैडी हो जाएगी तो जब आप दही भरे बनाते हैं आप उसके उपर इसको डाल सकते हैं ऐसा प ठीक है तो आप इसमें बिल्कल भी जायामन्त कीजिएगा तो ये देखिए ये शीट रेडी हो चुकी है अब हम इसको इस तरहां से लंबाई में काट देंगे तो ये हमारे समोसे की शीट रेडी हो गई है तो ये देखिएं जैसे आप बजार से लेके आते हैं सेम वैसी ही रेडी हुई है लग ही नहीं रहा कि ये घर में खुद रेडी की हुई है अब हम दूसरी शीट की रॉल शीट बनाते हैं थोरा सा हम यहां से उतार लेंगे ताकि इसको रोल की हम शेप दे सकें तो यह देखें यह आपकी रोल पटी रडी हो गई है तो आपने मांडा पटी बनाना सीख ली है और उसे आपने रोल की शेप देना सीख ली है और समोसा की शेप देना सीख ली है तो जब आपने मांडापटी घर में खुझ रडी करना शीख ली है तो आप बाहिर से लाना छोड़ तीज़िए और घर में खुझ रडी कीज़िए तो चलिए हम देखते हैं किसके समोसे कैसे रडी करते हैं आप इसको save कर सकते हैं one month के लिए आप इसको plastic wrap में डाले या किसी airtight container में डाले और आप इसको freeze कर ले आप इसको one month के लिए freeze कर सकते हैं जब आपने इसको बनाना हो तो आप इसको बनाने से एक घंटा पहले निकाल ले जब ये बिल्कुल normal हो जाएंगी soft हो जाएंगी तो आप इसके roll भी बना सकते हैं और समोसे भी बना सकते हैं तो ये बहुत ही काम की चीज़ है आप इसको freeze करके भी रख सकते हैं तो रमजान के लिए special है क्योंकि रमजान में इबादत करनी होती है तो ये सारा महनत का काम करने का time नहीं होता तो आप पहले से इसको बना के रख लीजिए और freeze कर लीजिए तो ये देखे हम इसको इस नहां से fold करेंगे और इसकी समोसा की shape आजएगी तो जोन से भी आपने filling ready की है आप इसकी मिच में fill कर सकते हैं आप इसमें chicken की filling भी डाल सकते हैं आलू की filling भी डाल सकते हैं और vegetable की डाल सकते हैं इस यूर ज्वाइस अब हमने एक paste ready करके रखी हुई है पहले से ही 1 tablespoon मैदा और 2 tablespoon पानी इन दोनों का आपने mix कर लेना है और ये paste आपकी ready हो जाएगी ये आपने इसके पर लगाने जी है और ये इस अराम से आपस में जूट जाएगा तो ये देखा इस तरहां से हम सारे समोसे ready कर लेंगी और अब चलते हैं कि हमने roll की सहां से ready करना है तो हमने roll की sheet ले ली है इसके पर हम stuffing डालेंगे और इसकी दोनों corners को इस रहां से एक जैसा कर लेंगे ताकि stuffing बाहर ना आ सके और फिर इस रहां से हमने इसको roll कर लेना है जो paste ready की थी वो इसके पर लगाएंगे और ये हमारा roll ready हो चुका है तो इस रहां से आप इसको बना लें और इसको आप freeze कर सकते हैं अब चलते हैं इसको fry करने के लिए तो इसको fry करने से पहले आपने oil को अच्छी तरहां से गरम कर लेना है और इसको आपने deep fry कर लेना है जैसे ही इसके पर प्यारा सा golden सा color आजेगा तो आप इसको निकाल लीजिए और सर्फ कीजिए So my friends आपने ये रेसिपी जरूर ट्राई करनी है और अपना feedback मेरे साथ शेर करना है कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी है So दुबारा फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ तब तकिल ये बना बहुत जड़ा ख्याल रखीएगा और दूमे याद रखीएगा आला हाफीज प कर दोना है झाल झाल आज मैं बना रही हूँ हैत्रा पादी बर्यानी जिसका मसाला हम होम मिट बनाएंगे और यह बहुत मज़े की बनती है तो जैने फिर स्टार्ट करते है तो इसके लिए मुझे अनियन चाहिए होगा और यह मैंने 1 मीडियम लिया है और इसको मैंने बरीक बरीक सा काट लिया है तो मेडियम ट्रह मिजमेस है जिनको मैंने बरीक सा काट लिया है और ग्रीन चली चाहिए होगी 3-4 जिकन चाहिए तक सब्सक्री जह ड़र अ चौंद पज्ख अन्ठेशिक होगा अबको 2017 करका पेस्ट हैं 1 अबल स्ज осв रद चीली झाहिए किया है मों त्पैyorsun सांपका पाव अब ये सारे ड्राइ इंग्रेडियन्स को हम एक साथ मिक्स करनेंगे तो ये हमारा हैदराबादी ब्रियानी का मसाला रेडी हो गया है तो अब चलते हैं अपने नेक्स टेप की तरफ और अगर आप मेरे चैनल पे नई है तो से सब्सक्राइब कीजिए और साथ की बेल आइकन के बटन को जरूर दुबाईए ताकि इसे आने वाली मेरी हर लेटस वीडियो सबसे पहले आपके पास तौनचे रेसिपी अच्छी लगे तो ये लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा तो ये देखे हमने हॉम मेट मसाल राइडी कर लिया है खैदरबादी परियानी का और अब चलते हैं अपने नेक्स्ट चैस की तरह तो मैंने एक पिराही ले ली है और इसकी बीच में हम ओईल डालेंगे वान अड़ हाव का ओईल डाने जब ये थुला सा गरम होजेगा तो हम इसमें सब सी लाइची डाल देंगे और जो हमने प्यास काटके रखी थी वह हम इसमें डालेंगे और हमने अपनी फ्लेम मीरियम फ्लेम पिसको पताएंगे और प्यासों को हम करनेंगी गोल्डन ब्राइड तो प्यास हमारी गोल्डन ब्रन हो चुकी है अब हम इसमें चिकन को एड़ करेंगे और इसको हमने 5 मिनट तक दूनना है ये चिकन का कलर जो है वो चेंज हो जाए ये हैद्रापादी बिर्यानी बहुत मज़े की बनती है इसका टेस्ट बहुत अदा डिफरेंट होता है और अ आप नेशनल बिर्यानी की पैकेट को फूल जाएंगे और आप इही घर में फुद बनाया करेंगे बहुत मज़े की बनती है तो ये देखें चिकन ने अपना कलर चेंज कर लिया है अब हम इसमें टोमैडोस डालेंगे और ग्रीन चिली डालेंगे और जो हमने होम मिन्ट मस तो ये देखें इसका कलर कितना अच्छा हो गया है और ऑइल भी इसको पर आगया है इट मींस आपने सब बहुत अच्छा भूण लिया है अब इसकी बिश में हाफ गलास पानी का डालूगी अब मैं इसको लो मिन्ट इन फ्लेम पे पकाऊंगी 15 मिनिट के लिए ड़के ता तो ये देखें 15 मिनिट सो गई है अब मैं इसके बिश में पानी एट करूंगी 3 गलास क्योंकि चावाल जो थे हमें ने 2 गलास लिये थे और उनको मैंने हाफ एनार पहले सोग करके रख दिया हुआ था तो जैसे ही पानी में उबाल आएगा तो इसके बिश में चावाल तो ये देखें अब राइस नजराना चुरू हो गए है अब मैं इसको दम पे पकाऊंगी जब तक हमारे चावाल पिल्कुल सहीं ना बने चाएगे अब इसके पड़ येलो कलर डालेंगे जितना आप डालना चाहती है आप उतना डाल सकती है मैंने इसके भिश में हाफ टेबिस्पोन एड़ किया है और इसको ठब देंगे बात इसको मिक्स करेंगे तो इसका प्यारा सा कलर आ जाना है आपको कैसी लगी है आपने मुझे कमंड सेक्षिन में जरूर बताना है तो यह हमारी रेडी हो चुकी है अब आप इसको रायते के साथ सर्फ करें और इसको इंज्वाई करें तो दुबारा फिर मिलते हैं एक नहीं राइसित के साथ तक्रिपना बहुत अदा ख्यान रखियेगा और आप सब को में जर्फ से बहुत बहुत रमदान लों पारे बहुत अदे इबादत कीजिएगा और अपने प्यारों को भी इसका स्वाप हों चाहिएगा जो इस सुनिया में हैं और जो यहां से जा चुई है सब को इसका स्वाप हों चाहिएगा और अपने जर्फ को जितना दला सोवार सिकते हैं उसको आप सवार लीजिएगा तो दुबारा फिर मिलते हैं तब तक लिए नहीं बहुत अदा ख्यार रखियेगा अलाहाफिज आज मैं आपके लिए फजीद चिकन पार्षिल की रेसिपी लेकिए आई हूँ जिसे बनाना बहुत असान है और बहुत मज़े के बनते हैं तो जैने फिर इसे बनाना स्टार्ट करते हैं तो इस करीब मैंने चिकन लिया है वन कप बॉइल किया हुआ और श्रड़िट किया हुआ इसे मैं बॉल में डाल दूँगी cabbage ली है, one cup grate की हुई, ये गॉल में डाल देंगे carrot ली है, one cup, इसको भी बरीक सा grate कर लिया था shimla mirch ली है, इसे मैंने छोटे-छोटे से cubes में मैंने काट दिया है one medium size का onion लिया है, इसे भी छोटे-छोटे से cubes में काट दिया है spices में जा रही है, red chili flakes, one teaspoon salt लिया है, one teaspoon, powder black pepper जा रहा है, one teaspoon तो बस ये spices थे, जो इसमें जाने थे, mayonnaise जाएगा इसमें, half cup इसको हम डालेंगे और mix कर लेंगे, तो chicken fujita feeling जो है, वो हमारी रडी हो चुकी है बहुत मैजे की बनती है, आपने ये ज़रूर ट्रॉइ करनी है आप इसे रोल और स्मोसे दोना में यूज़ कर सकते हैं, और जो आप bread के रोल बनाते हैं, आप उसमें भी इसको यूज़ कर सकते हैं अब हम स्मोसा पटी लेंगे, यह मैंने आपको बनाना से खाई हुई है और इसका recipe card मैं आपको end screen में भी देदूँगी, eye button में भी देदूँगी और description box में भी देदूँगी आप लोग देट लेजेए, इस तरह से हम इस पर पटी लगा देंगे और पर पेस्ट लगा देंगे और पर यह दूसरी साइज पर रखेंगे, इस पर भी पेस्ट लगा देंगे इस तरह से कड़के हम इसके folding कर देंगे तो त्यार हो जाता है हमारा यह चिकन को जीदा पार्ट पर रेजिपी अच्छी लगे तो इसे like and share ज़रूर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पे नए है तो इसे subscribe कीजिए और साथ की वेल ऐकन के बटन को ज़रूर दुबाईए ताके मेरी आने वाली हर डेटरेस्ट वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुँचे तो ये देखें इस तरहां से हमने ये बना के रेडी कर लिए हैं और इसी तरहां से हम बाकी सारे रेडी कर लेंगे और अगर आप इसको बना के फ्रीज करना चाहते हैं तो आप इसी किसी एर के टाइट कंटेनर में डाल के या किसी प्लास्टिक प्रैक में डाल के फ्रीज कर सकते हैं और जब भी आपने इसको fry करना हो तो आप इसको directly निकालिए और fry कर लीजिए तो बहुत मज़े के बनते हैं आपने गेरे से भी जरूर ट्राइ करनी है और अपना feedback मेरे साथ जरूर शेयर करना है तो चलिए अब देखते हैं कि रॉल को किस जहां से shape दी जाती है इसके लिए मैं आपके साथ two methods share करूँगी method no.1 यह है इस shape में हम roll party को दस लेंगे और इसके पर filling डालने के बाद हम इसको roll करेंगे और इसके corners के पर paste लगाएंगे जो हमने ready की थी ताकि यह अपस में जो जाएं और खुलने न पाएं तो paste हमने इसके पर लगा दी है अब हमने इसको इस तरह से force कर देना है इस तरह कर में से हमारी filling जो है वह बाहर नहीं आएगी तो यह देखें इस तरह करके हमने इसको roll कर लेना है तो यह देखें roll की shape आ भी है अब चलते है method no.2 के तो यह देखें हमने इस shape में पटी को रख लेना है और उसके पर हमने filling डाल देनी है इस तरह से अब इसको roll करेंगे और इसके side पे थोड़ी थोड़ी सी paste लगा देंगे paste लगाने के बास हम इसके corner पर salt कर देंगे और आपने इसको roll कर लेना है तो यह देखें कितना प्यारी shape आगी है इसकी तो यह two measures मैंने आपकी साथ share की है आपने इसको जूर ट्राइ करना है और बताना है कि आपको यह कैसी लगा तो आप इसको फ्रीज कर सकते हैं इंटाइट सेंटेनर में डाले या प्लास्टिक व्रैप में डाले तो आप इसको जितनी जए तक फ्रीज करना चाते हैं आप कर सकते हैं और जब आपने इसको fry करना हो तो ड्रेकली निकालिएगा और इसको fry कर लीजिएगा तो यह देखें मैं आपको fry करके इसका result दिखा देती हूं तो इसको हमने medium flame पे fry करना है ओ爾 आपका ना ज्यादा गरम होना चाहिए ना ज्यादा ठंडा होना चाहिए बस medium गरम होना चाहिए उस पर हम इसको fry करेंगे और जैसे ही इसको कलर गोल्डन ब्राउन सा हो जाएगा तो हम इसको निकाल लेंगे तो यह देखिए गोल्डन क्रटी है वो चुके हैं आप मैं इसको डिशाउट करूँगी और आपको मैं काटके दिखाती हूँ कि यह कितने क्रिस्पी बने है तो त्यार है हमारे चिकन फुजीता पार्सल और रॉल तो आप इसको रमजान में बनाए या टी टाइम पे बनाए बहुत मज़े के बनते हैं आपने यह रेसिपी जरूर ट्राई करनी है और अपना फीड़बैक मेरे साथ जरूर शियर करना है कि आपको मेरी यह रेसिपी कैस लगी है तो दोबारा फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और दुआ में याद रखिएगा अलाहाफिज